क्या आपने 1999 के Odisha cyclone के बारे में सुना है? 1999 Odisha cyclone, जिसे सुपर साइक्लोन भी कहा जाता है, ये एक बहुत ही भयंकर ट्रॉपिकल साइक्लोन था जिसने 29 अक्टूबर 1999 को उड़ीसा के कोस्टल रीजन पर इम्पैक्ट किया। Hello everyone, welcome to Facts By Asma. इस वीडियो में हम बात करेंगे 1999 Odisha cyclone के बारे में। So without wasting time, let get start. ये Odisha cyclone अक्टूबर 25, 1999 में बे ऑफ बंगाल में एक लो प्रेशर सिस्टम से बना था। इसने अक्टूबर 28 को सुपर साइक्लोन का रूप लिया और 260 किलोमीटर पर आवर की तेज हवाओं और 5.5 मीटर हाई स्टॉर्म सर्ज की वजह बना। साइक्लोन का सेंटर 29 अक्टूबर को उड़ीसा के एक डिस्ट्रिक्ट के पास था। साइक्लोन की वजह से उड़ीसा में भारी बारिश और तेज हवाओं से काफी नुकसान हुआ। इसकी वजह से 10,000 से ज्यादा लोगों की डेथ हो गई। इस साइक्लोन से 2,000 करोड़ का इकोनॉमिक लॉस हुआ। इंफ्रास्ट्रक्चर जैसे रोड, पुल, घर सब बर्बाद हो गया। इससे खेती का भी काफी नुकसान हुआ। उड़ीसा गवर्नमेंट ने rescue and relief operation launch किए, जिसमें खाना, पानी और मेडिकल हेल्प दी गई। इससे हमें ये पता चलता है कि साइक्लोन की वार्निंग को सीरियस लेना चाहिए। इसने ये दिखाया कि डिसास्टर मैनेजमेंट और अर्ली वार्निंग सिस्टम में सुधार की ज़रूरत है। ये साइक्लोन सिर्फ एक डिजास्टर नहीं बल्कि एक सीख भी थी। इसने हमें ये समझाया कि तैयारी और टाइम पर इंफॉर्मेशन कितनी इंपॉर्टेंट है। कम्युनिटी अवेयरनेस को बढ़ावा देने की भी ज़रूरत है, जिससे लोग इस तरह के डिजास्टर के लिए तैयार रहें। तो दोस्तों, ये था 1999 का Odisha cyclone, जो काफ़ी ख़तरनाक तो था ही, बट इसने हमें सीखने का मौका भी दिया। होप आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। For more videos like this subscribe my channel. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye, thank you.